हेलो नमस्ते। आज मैं आप लोगों के लिए millets से एक कुकीज़ का रेसिपी लेकर आया हूँ। ऐसे भी प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि millets से नया नया रेसिपी बनाया जाए और सोशल मीडिया में शेयर किया जाए। और दूसरी तरफ इंटरनेशनल ईयर ऑफ millets घोषित हो चुका है 2023 के लिए। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें यहाँ पे लगेगा दूध, sugar powder, maida, baking powder, room temperature में रखा हुआ 80 ग्राम butter और millets. यहाँ पे मैंने finger millet लिया है या इसे आप लोग रागी भी बोल सकते हैं। और दूसरी तरफ मैं ले रहा हूँ यहाँ पे foxtail millet या इसे आप लोग येलो millet भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले एक बर्तन में मैं ले रहा हूँ रूम टेम्परेचर में रखा हुआ butter, 80 ग्राम butter. ये एकदम नरम हो चुका है। अब इसके अंदर देना है two third cup powder sugar. कुछ नहीं, चीनी को मिक्सर ग्राइंडर में बढ़िया से ग्राइंड कर लीजिएगा, ये बढ़िया एक पाउडर बन जाता है। और उसके साथ अभी हमें मिलाना है। यहाँ पे शुगर को और butter को तब तक हमें बढ़िया से मिलाना है जब तक ये बहुत सुंदर एक क्रीम जैसा ना बन जाए। और कुछ ही देर में देखिएगा मिक्स करते करते ये बन भी जाएगा एकदम बिल्कुल क्रीम की तरह, जिस तरह यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। यहाँ पर कुकीज़ डो बनाने का पहला स्टेप butter क्रीम बन चुका है। अब दूसरी तरफ एक छन्नी में मैं दे रहा हूँ one and half cup maida, one and half cup maida. अब उसके अंदर दे रहा हूँ वन टीस्पून baking powder. अब इसे हम लोग बढ़िया से छाननी में छान लेंगे। इसका दो फायदा है, एक तो जो baking powder है वो maida के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा और जो हमारा maida है वो साफ भी हो जाएगा, उसके अंदर हवा भी घुस जाएगा, वो हल्का हो जाएगा। अब जो butter क्रीम मैंने बना के रखा था उसे संपूर्ण इस मैदे के अंदर देना है और इसे हमें मैदे के साथ अच्छे से मिक्स करना है। चाहे तो स्पैचुला के सहायता से भी कर सकते हैं, पर हाथ से सबसे बढ़िया होता है। और जब देखिएगा कि ये जो butter क्रीम है वो मैदे से अच्छे से मिक्स हो चुका है, सब कुछ अच्छे से एक दूसरे से कंबाइंड हो चुका है, तब हम लोग देंगे इसके अंदर millets. तो मैं यहाँ पे दोनों जो millets हैं, foxtail millets या आप रागी भी कह सकते हैं दूसरा, तो दोनों को हम लोग एक एक चम्मच इसके अंदर दे देंगे और अब इसे हम लोग बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। जब सब कुछ बहुत सुंदर से मिक्स हो जाएगा तब हम लोग यहाँ पे लेंगे दूध। मैंने यहाँ पे हाफ कप दूध लिया है, पूरा दूध एक साथ नहीं देना है, याद रखिएगा पूरा दूध एक साथ नहीं देना है। अब इसे हमें गूंदना है, ठीक जैसे हम लोग परोठा या हम लोग रोटी बनाते हैं उसके लिए जो डो होता है उसके लिए जैसे गूंदते हैं वैसे ही करना है। और जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगा उतना उतना दूध का यहाँ पे व्यवहार होगा एक डो बनाने के लिए। एक सॉफ्ट सा डो बनेगा, ठीक जिस तरह आप लोगों को यहाँ पे ये नज़र आ रहा है। ये एकदम बिल्कुल सॉफ्ट सा डो बन चुका है, एकदम स्मूथ भी हो चुका है। और देखिए कितना बटरी, एकदम ऑयली लग रहा है ना ऊपर से। आप लोग चाहें तो मेरे हाथ को भी देख सकते हैं, ये एकदम ऑयली या बटरी बन चुका है। देखिए एकदम। तो जिस इसी हालत में हमें डो को छोड़ देना है। और देखिए पूरा दूध यहाँ लगा नहीं है, थोड़ा दूध बच गया है, हाफ कप से थोड़ा दूध बच गया है। अब इसे ढक के रखना है हमें आधे घंटे के लिए। आधा घंटा यहाँ पे हो चुका है, ये और भी थोड़ा सा सॉफ्ट बन चुका है। अब डो से एक थोड़ा सा पोर्शन मैंने हाथ में ले लिया है। अब करना कुछ नहीं है, इसमें से छोटा-छोटा पोर्शन हमें लेना है। तो पहले उसको बढ़िया से हम लोग हाथ से एक रोल बना लेंगे। और देख रहे हैं कितना ऑयली, कितना शाइनिंग है, इसमें बहुत सारा butter है। तो इस तरह छोटा-छोटा पोर्शन लेना है, आपके चॉइस पे है आप कितना बड़ा साइज़ कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो उतना बड़ा आप डो लीजिएगा। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ में करूँगा क्योंकि थोड़ा सा छोटा ही अच्छा लगता है। तो इस तरह छोटा-छोटा पोर्शन में से मैंने एक लेके उसे हाथ में एक बढ़िया से बॉल की तरह गोल कर लेना है, जिस तरह मैं यहाँ पे करके आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, अब इसमें क्या करना है, हमें लेना है millets. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे foxtail millets लिया है और ठीक कुकीज़ के ऊपर इस तरह लगा लेना है millets को और हल्की हाथों से ऊपर से थोड़ा इसे प्रेस करना है ताकि millets गिर ना जाए कुकीज़ से। और ठीक इसी प्रोसेस में, सेम प्रोसेस में हम लोग जो बाकी कुकीज़ हैं उसको भी तैयार कर लेंगे। आप लोग दोनों जो millets है यहाँ पे foxtail millet और finger millet, दोनों का व्यवहार कीजिएगा ठीक इसी तरह। millets के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, जिस तरह ये शुगर को कंट्रोल करता है, प्रेशर को कंट्रोल करता है, डाइजेशन में हमें हेल्प करता है, इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है और भी बहुत सारे बेनिफिट है, जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत बड़ी मात्रा में होती है और ग्लूटेन फ्री भी होता है, तो ये हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है, तो इसे ज़रूर आप लोग व्यवहार कीजिएगा। अब जिस बेकिंग ट्रे पे हम लोग कुकीज़ बनाएंगे उसे थोड़ा सा ऑयलिंग कर लेंगे ताकि जब कुकीज़ बन के निकलेगा ओवन से तो ये चिपकेगा नहीं, ये आसानी से ट्रे से निकल जाएगा। अब उसके ऊपर हम लोग जो millets की कुकीज़ हम लोग बना के रेडी करके रखे हैं उसे हम लोग उसके ऊपर रखेंगे और थोड़ा सा गैप दीजिएगा क्योंकि ये जब बेक होगा ये थोड़ा फूलेगा, तो थोड़ा गैप दे के इसे ट्रे के ऊपर रखिएगा। अब प्री हीटेड ओवन में मैं इस ट्रे को रख रहा हूँ और इसे हम लोग करेंगे 180 डिग्री सेल्सियस पे साथ में लगभग लगभग पंद्रह मिनट के लिए, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, उसी में बन जाएगा। और बोथ हीटिंग साइड में रखिएगा ओटीजी को। तो पंद्रह मिनट के लिए यहाँ पे baking हो चुका है। अब हम लोग ट्रे को निकाल लेंगे। यहाँ पे कुकीज़ बिल्कुल बन चुका है हमारा millets cookies, और आप लोग देख ही सकते हैं ये एकदम परफेक्टली बना है। तो आज का ये रेसिपी आप लोगों को अगर अच्छा लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। बेल नोटिफिकेशन तो ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ठीक इसी तरह बहुत सुंदर सुंदर और बढ़िया रेसिपी पाने के लिए। Thank you. जय हिंद।